डॉक्टर खुशबू और आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको winters में अपनी स्किन की केयर कैसे करनी है कि वो बहुत ज़्यादा ड्राई ना हो जाए। क्योंकि winters में क्या होता है कि जो हवा होती है वो बहुत ड्राई होती है, उसमें ह्यूमिडिटी काफ़ी कम होती है, तो उसी की वजह से वो हमारी स्किन का मॉइस्चर चुरा लेती है और हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई दिखने लगती है। तो सबसे पहले कुछ टिप्स मैं आपको देना चाहूँगी कि आपको winters में क्या नहीं करना चाहिए कि आपकी स्किन ड्राई होने से बचे। नंबर वन, आपको बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक गर्म पानी में शावर नहीं लेना, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म पानी और बहुत लंबे टाइम तक आप शावर लेते हो तो उससे आपकी स्किन का मॉइस्चर वो स्टील कर लेता है, चुरा लेता है, तो उसकी वजह से आपकी स्किन ड्राई हो जाती है। तो आपको थोड़े शॉर्ट टाइम के लिए शावर लेना है और ल्यूकवार्म वाटर से लेना है, बहुत गर्म पानी नहीं होना चाहिए। नंबर टू, सर्दियों में हम हीटर यूज़ करते हैं, तो हीटर की वजह से भी स्किन काफ़ी ड्राई हो जाती है, क्योंकि हीटर से जो एयर निकलती है वो काफ़ी ड्राई होती है। इसीलिए आपको ह्यूमिडिफायर यूज़ करना है ताकि आपकी स्किन का मॉइस्चर मेंटेन रहे। नंबर थ्री, आपको कोई भी हार्श सोप यूज़ नहीं करना, क्योंकि हार्श सोप स्किन को ड्राई करेगा, तो आपको क्रीम बेस्ड सोप यूज़ करना है, या फिर सर्दियों में बहुत ज़्यादा सोप यूज़ करने की नीड नहीं होती, तो आप ट्वाइस और thrice a week soap use करते हो, बाकी आप प्लेन वाटर से नहा सकते हो। सोप की मैं बात करूं तो आप सेटाफिल क्लेंजर यूज़ कर सकते हो फेस के लिए, जो स्किन को बिल्कुल ड्राई नहीं करता, नॉन फोमिंग फेस वॉश है। और बॉडी के लिए आप डव वाइट वाला जो सोप आता है वो आप यूज़ कर सकते हो। नंबर फोर्थ, आपको आपकी स्किन को अच्छे से हाइड्रेट करना है। उसके लिए आपको मॉइस्चराइज़र बहुत थिक लगाना है। जो वाटर बेस या जेल बेस मॉइस्चराइज़र होते हैं वो बहुत जल्दी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाते हैं और बहुत जल्दी वो अपनी नमी खो देते हैं। तो हमें एक थिक मॉइस्चराइज़र लगाना है, जैसे कि फेस के लिए आप सेटाफिल का dam cream आती है जो अल्ट्रा हाइड्रेटिंग है, वो आप यूज़ कर सकते हो। और बॉडी के लिए आप कोई भी थिक मॉइस्चराइज़र जैसे कि मॉइस्चरेक्स सॉफ्ट क्रीम आती है या अविन का लोशन आता है, वो आप यूज़ कर सकते हो।
तो हमें
winters में अपने फीट का भी ध्यान रखना है, क्योंकि सॉक्स पहनते हैं, शूज़ पहनते हैं, तो अपने पैरों को हम ध्यान ही नहीं देते, लगता ही नहीं है कि हमारे पैर भी हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, अपने पैरों को भी अच्छे से क्लीन करना है और उनको भी अच्छे से मॉइस्चराइज करना है, नहीं तो वो काफ़ी ड्राई हो जाएंगे, आपको क्रैक ढील का प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगा। उसके लिए एक बहुत अच्छा सा moisturiser fixderma foot cream आती है, बहुत थिक क्रीम है वो, वो आप लगा सकते हो। रात को जब आप सोते हो उससे पहले अच्छे से अपने फीट को वॉश करके फिर आप मॉइस्चराइज़र लगा के उसके थोड़ी देर के बाद सॉक्स पहन के फिर आप सो सकते हो। तो फीट की भी आपको अच्छे से विंटर में केयर करनी है। बॉडी के लिए आपको जब आप नहाते हो तो नहाने से 15-20 मिनट्स पहले आप अच्छे से कोई भी ऑयल, जैसे कि कोकोनट ऑयल हो गया, winters में आमंड ऑयल आप, आप यूज़ कर सकते हो, आमंड ऑयल उसको लगा के मसाज करके फिर आप उसके बाद बाथ ले सकते हो। बहुत गर्म पानी से आपको नहीं नहाना, ये मैंने आपको बताया ही है। तो ये अगर आप थोड़ा सा प्रिकॉशन लोगे तो इससे आपकी जो स्किन है वो winters में एक्सट्रीम ड्राई नहीं होगी, क्योंकि जब स्किन एक्सट्रीम ड्राई हो जाती है तो फिर वो एक्जिमा की तरफ जाने लगती है। उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, तो उसमें हम डिस्कस करेंगे एक्जिमा के बारे में। अब आपको क्या खाना है वो मैं आपको बताती हूँ कि आपकी स्किन ड्राई नहीं हो। तो सबसे पहले आपको ईवियन विटामिन ई का कैप्सूल आता है। अगर आपको एक्ने का प्रॉब्लम नहीं है, आपका फेस बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं है, तो ईवियन 400 या 200 से आप स्टार्ट कर सकते हो। वो डेली एक कैप्सूल आप ले सकते हो, उससे आपकी स्किन अंदर से हाइड्रेट होगी। नंबर टू, आपको पानी बहुत ज़्यादा पीना है, कम से कम तीन लीटर पानी आपको डेली पीना है, वो भी स्किन को हाइड्रेट करने में हेल्प करेगा। नंबर थ्री, आपको ड्राई फ्रूट्स खाने हैं, थोड़ा सा घी भी आप खा सकते हो, देसी घी, वो स्किन के लिए अच्छा होता है, तो वो आपको इंटरनली हेल्प करेंगी ये सब चीज़ें स्किन को हाइड्रेट करने में। नंबर फोर, आपको एक्सफोलिएशन अपनी स्किन का कम करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सफोलिएशन करने से भी स्किन काफ़ी ड्राई एंड खिंची खिंची हो जाएगी। तो आप हफ्ते में एक बार, हफ्ते दस दिन में एक बार आप एक्सफोलिएट कर सकते हो। उसके लिए या तो आप फिजिकल स्क्रब कर लो या फिर आप केमिकल स्क्रब जैसे कि एसिड वगैरह, जैसे ए एच ए एसिड आता है, वो आप लगा के एक्सफोलिएट कर सकते हो।
अच्छा सा।
एंटीऑक्सीडेंट आपको ओरली लेना है, जो ओरल सनस्क्रीन की तरह भी हेल्प करता है, फ्री रेडिकल्स से बचाता है। फ्री रेडिकल्स क्या करते हैं, स्किन की एजिंग को बढ़ाते हैं। तो उसके लिए एंटीऑक्सीडेंट में एंटॉक्सिड एच सी करके एक कैप्सूल आता है, डेली मॉर्निंग में आप वो स्टार्ट कर सकते हो, उससे काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको। आपको अल्कोहल बेस्ड टोनर winters में टोटली अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि अल्कोहल स्किन को इरिटेट करता है, ड्राई करता है, तो आपको टोनर अल्कोहल बेस्ड यूज़ नहीं करना। नंबर थर्ड, आपको सनस्क्रीन winters में भी, क्लाउडी डेज में भी लगाना होता है, तो अगर आपकी स्किन काफ़ी ड्राई है तो क्रीम बेस्ड सनस्क्रीन आप यूज़ करो, जैसे कि Suncros aqua lotion S P F fifty आप यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छी क्रीम बेस्ड सनस्क्रीन है, वो आप लगा सकते हो। अगर आप माउंटेन वाले एरिया में जा रहे हो जहाँ पे स्नो है और आपको सनस्क्रीन लगाना है या नहीं लगाना है, ये क्वेश्चन आपके दिमाग में है, तो अगर आप माउंटेन पे जाते हो, स्नो में जाते हो, तो आपको ज़रूर सनस्क्रीन लगाना चाहिए, क्योंकि ऊपर से भी लाइट आती है और स्नो से भी लाइट रिफ्लेक्ट होती है, तो सनस्क्रीन भी winters में मस्ट है। आप dry skin के लिए क्रीम बेस्ड सनस्क्रीन लगा सकते हो। तो ये सब टिप्स एंड ट्रिक्स winters में dry skin वालों को करनी चाहिए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.